Dunno ये एक कॉन्ट्रैक्शन है don't know का, मतलब मुझे नहीं पता। I don't know how long it is going to take to reach there, मतलब मुझे नहीं पता या फिर मैं नहीं जानता कि मैं वहाँ पर पहुँचने में कितना समय लूँगा या फिर मेरे को वहाँ पर पहुँचने में कितना समय लग जाएगा, मुझे इसके बारे में नहीं पता या फिर इसकी चीज़ के बारे में मैं नहीं जानता। जेस्ट, ये एक नाउन भी है और एक वर्ब भी है। जब हम इसे एज अ नाउन यूज़ करेंगे तो इसका मतलब होगा कि कोई चुटकुला या फिर कोई मजाक, लेकिन एज अ वर्ब यूज़ करेंगे तो इसका मतलब होगा किसी की हंसी उड़ाना या फिर किसी की मजाक उड़ाना। I just said it in jest, मतलब मैंने ये बस मजाक में कहा या फिर मैंने बस ये हंसी में कहा, हंसी उड़ाते हुए कहा। Don't jest with me, यहाँ पर जेस्ट को एक वर्ब के रूप में यूज़ किया जा रहा है, मतलब मेरे साथ मजाक मत करो या फिर मेरी हंसी मत उड़ाओ या फिर मेरे पे मतलब चुटकुला मत बनाओ, मेरे पे चुटकुला मत सुनाओ। डायर, ये एक एडजेक्टिव है, मतलब बहुत ही ज़्यादा गंभीर कोई पर्सन है, कोई सिचुएशन है या फिर बहुत ज़्यादा मात्रा में कोई चीज़ है। I am in dire need of help, मतलब मैं बहुत ही ज़्यादा मात्रा में मदद की मेरे को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है या फिर मैं एक ऐसी स्थिति में हूँ जिस स्थिति में मेरे को बहुत ज़्यादा मदद की ज़रूरत है। He's shivering while speaking, he's in dire fear, मतलब वो बोलते समय बहुत ही ज़्यादा मतलब काँप रहा है, तो वो अभी बहुत ज़्यादा डर में है या फिर उसके अंदर बहुत ज़्यादा डर बैठा हुआ है अभी। कैच साइट ऑफ समथिंग या फिर कैच साइट ऑफ समबडी, मतलब अचानक से किसी चीज़ की झलक देखना, अचानक से किसी चीज़ की या फिर किसी पर्सन की झलक देखना, उसको देखना या फिर उस पर नज़र पड़ना, हल्की सी नज़र पड़ना। I caught sight of Kajal giving notebook to Rohan, मतलब रोहन को नोटबुक देते समय काजल पर मेरी हल्की सी नज़र पड़ी या फिर हल्की सी झलक मैंने उसके देखी या फिर हल्का सा मैंने उसको देखा कि जब वो काजल रोहन को नोटबुक दे रही थी। ओनस, ये एक नाउन है, मतलब कोई काम हो सकता है किसी पर्सन का, कोई ड्यूटी हो सकती है, कोई कर्तव्य हो सकता है, मतलब जो उसे करना ही करना है। It's your birthday, onus is on you to pay for it, मतलब आज तुम्हारा बर्थडे है या फिर अभी तुम्हारा बर्थडे है तो भुगतान करने की जिम्मेदारी, तो इसके जो भी पार्टी हुई है उसका भुगतान करने की जिम्मेदारी तुम्हारी है या फिर ये कर्तव्य तुम्हारा है कि तुम जो भी पार्टी की पेमेंट हुई है उसका भुगतान करो। लॉयल, ये एक एडजेक्टिव है, मतलब कोई पर्सन है वो फेथफुल है किसी चीज़ को लेकर, किसी पर्सन को लेकर, या फिर वफादार है या फिर निष्ठावान है। A dog is always loyal to owner, मतलब एक कुत्ता अपने मालिक के लिए हमेशा वफादार होता है, हमेशा बहुत ज़्यादा फेथफुल होता है या फिर हमेशा निष्ठावान होता है।
एमिएबल, ये एक एडजेक्टिव है, मतलब कोई पर्सन है जो मिलनसार है, जो फ्रेंडली बिहेवियर वाला है, बहुत ज़्यादा सोशिएबल है, लोगों से मिलना जुलना, लोगों से बातें करना उसको बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। I like to spend time in the office because staff is so amiable there. मतलब मेरे को ऑफिस में टाइम स्पेंड करना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि वहाँ का जो स्टाफ है वो बहुत ज़्यादा एमिएबल है, बहुत ज़्यादा सोशिएबल है, बहुत ज़्यादा मिलनसार है। लोगों से बातचीत करना या फिर लोगों से मिलना जुलना मेरे स्टाफ को बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। ब्लैंड, ये एक एडजेक्टिव है, मतलब कोई खाना है या फिर कोई चीज़ है जैसे वो टेस्टलेस है, उसके अंदर स्वाद ही नहीं है, बेस्वाद है। The food cooked by you is really bland without salt. मतलब जो भी तुम्हारे द्वारा खाना बनाया गया है वो नमक के बिना बेस्वाद है, या फिर नमक के बिना वो पूरा का पूरा या फिर सच में बहुत ही ज़्यादा बेकार है या फिर स्वाद रहित है, उसमें कोई भी टेस्ट नहीं है। कंटेम्प्ट, ये एक नाउन है, मतलब किसी के लिए कोई भी रिस्पेक्टफुल वाली फीलिंग ना होना, मतलब किसी चीज़ के लिए या फिर किसी पर्सन के लिए अंदर से नफ़रत भरी भावनाएँ होना या फिर उसको महत्व ही ना देना। I have contempt for the people who backbite, मतलब जो भी बैकबाइट करते हैं, जो भी पीठ पीछे दूसरे लोगों की बुराई करते हैं, ऐसे लोगों के लिए मेरे अंदर बिल्कुल भी नफ़रत भरी भावनाएँ हैं, ऐसे लोगों के लिए मेरे अंदर बिल्कुल रिस्पेक्टफुल वाली भावनाएँ नहीं हैं। नेग्लिजेंस एक नाउन है, मतलब किसी चीज़ के लिए या फिर किसी पर्सन के लिए लापरवाही या फिर असावधानी बोल सकते हो। Your accident is the consequence of your negligence, मतलब जो भी तुम्हारा एक्सीडेंट हुआ वो तुम्हारे असावधानी का या फिर तुम्हारी लापरवाही का नतीजा है। ग्रास्प, ये एक नाउन है, मतलब किसी चीज़ को लेकर अच्छी पकड़ बोल सकते हो या फिर किसी पर्सन को लेकर अच्छी पकड़ या फिर मजबूती भरी पकड़ बोल सकते हो। इसको एक वर्ब के रूप में भी यूज़ कर सकते हो आप, मतलब किसी चीज़ को या फिर किसी पर्सन को कसकर पकड़ना या फिर मजबूती से पकड़ना। My teacher has good grasp of English grammar, मतलब मेरी जो टीचर हैं उनके अंदर इंग्लिश ग्रामर को लेकर बहुत ज़्यादा मजबूती से पकड़ है, या उनकी बहुत अच्छी नॉलेज है इंग्लिश ग्रामर को लेकर। ब्रेन वॉश, ये एक वर्ब है, जैसे किसी का मन है, उसने किसी चीज़ को लेकर या फिर किसी पर्सन को लेकर एक मन बना रखा है, उसके मन को बदल देना, उसके दिमाग में कुछ और भर देना ताकि उसका जो मन है जो उसने बना रखा था उसका मन परिवर्तित हो जाए। Shopkeeper brainwashed you to buy another phone, मतलब शॉपकीपर ने या फिर जो भी दुकानदार है उसने तुम्हारा मन बदल दिया। तुम एक मन बना के गए थे कि तुमने ये वाला फ़ोन ख़रीदना है, लेकिन जब वहाँ पर गए तो उसके पास फ़ोन नहीं था, लेकिन उसके पास दूसरा फ़ोन था, तो उसने स्पेसिफिकेशंस बताया आपको या फिर प्राइस बताया, उसके बाद आपका मन परिवर्तित किया, आपका मन बदल गया कि वो नया फ़ोन ख़रीद सकता है या फिर दूसरा फ़ोन ख़रीदने के लिए आपका मन बदल गया।
अर्जेंसी, ये एक नाउन है, मतलब किसी चीज़ की तुरंत ज़रूरत बोल सकते हो, आवश्यकता बोल सकते हो। Get out of here, police said with a sense of urgency, मतलब यहाँ से तुरंत निकल जाओ, यहाँ से तुरंत फरार हो जाओ, पुलिस ने ऐसा कहा बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता से या फिर आवश्यकता भरी भावना से, या फिर एक ऐसी भाव के साथ कहा कि जिसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी कि यहाँ से कोई भी नहीं रहे या फिर यहाँ से सब के सब निकल जाएं, ऐसी भावना के साथ पुलिस ने ऐसा कहा। पैचअप एक फ्रेजल वर्ब है, मतलब रिश्तों को सुधारना। After having a tiff with his girlfriend now he wants to patch up, मतलब एक अपनी गर्लफ्रेंड के साथ मनमुटाव हो जाने के बाद या फिर अनबन हो जाने के बाद अब वो पैचअप करना चाहता है, अब वो मतलब रिश्तों को सुधारना चाहता है। रिफ्ट ये एक नाउन है, दरार बोल सकते हो या फिर रिश्तों के बीच में अनबन बोल सकते हो, मनमुटाव बोल सकते हो। I try to heal the rift between me and my friend, मतलब मेरे और मेरे दोस्त के बीच में मनमुटाव हो गया था या फिर अनबन हो गई थी, तो उस दरार को ठीक करने के लिए मैंने अपनी कोशिश की। रिट्रीव ये एक वर्ब है, मतलब किसी चीज़ को दोबारा प्राप्त कर लेना, किसी चीज़ को दोबारा या फिर वापस ले लेना। Please help me out to retrieve all of my data from laptop, मतलब मेरा लैपटॉप चलते चलते अचानक से ख़राब हो गया तो मेरे डेटा जो भी है या फिर मेरे लैपटॉप में जो कुछ भी डेटा है मैं उसको वापस पाना चाहता हूँ। तो ऐसे सेंस में मैं किसी से कह रहा हूँ कि कृपया मेरी मदद कीजिए लैपटॉप से मेरे सारे डेटा को दोबारा पाने में या फिर दोबारा प्राप्त करने में। When ever it is seen एक फ्रेज़ है, मतलब जब देखो या फिर जब भी देखा जाता है। Whenever it is seen you keep using mobile, मतलब जब भी देखो तो मोबाइल चलाते रहते हो, या फिर जब भी देखा जाता है तो मोबाइल ही चलाते रहते हो। इंटीग्रेट ये एक वर्ब है, मतलब किसी चीज़ को दूसरी चीज़ में जोड़ देना या फिर दो चीज़ें हैं उनको आपस में जोड़ देना। You should integrate exercises into your life, मतलब किसी की ज़िंदगी बहुत अच्छी चल रही है, बहुत अच्छे तरीके से वो अपनी ज़िंदगी को बिता रहा है, आप उसको एडवाइस दे रहे हो कि तुम्हें अपनी ज़िंदगी में एक्सरसाइज को भी इंक्लूड करना चाहिए, एक्सरसाइजेस को भी या फिर व्यायाम को भी शामिल करना चाहिए, उनको जोड़ना चाहिए अपनी ज़िंदगी में। ब्राउन स्टडी ये एक नाउन है, मतलब अपने ही ख्यालों में खोए हुए रहना या फिर अपने ही ख्यालों में डूबे हुए रहना, अपने ही ख्यालों में इन्वॉल्व रहना। What is wrong with him, is in brown study, मतलब उसको क्या परेशानी है, उसको क्या दिक्कत है, वो अपने ही ख्यालों में खोया हुआ है, अपने ही ख्यालों में डूबा हुआ है।
बैफल्ड, ये एक एडजेक्टिव है, मतलब कोई पर्सन है वो किसी चीज़ को लेकर उलझा हुआ है या फिर असमंजस में है, उसको समझ ही नहीं आ रहा कि उसको करना क्या है। She was really baffled between two dresses to wear, मतलब उसके सामने दो ड्रेसेस हैं, दो कपड़े हैं, दो ड्रेस हैं, दो पोशाक हैं पहनने के लिए, तो उसको कंफ्यूजन हो रही कि उनमें से कौन सी ड्रेस वो पहने या फिर कौन सी ड्रेस उसे पहननी चाहिए। इस चीज़ को लेकर वो सच में असमंजस में थी या फिर उलझन में थी।